परिच्छेद एक एक गंभीर संबोधन में फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रॉन ने यूरोप को कड़ी चेतावनी देते हुए घोषणा की कि यह महाद्वीप विलुप्त होने के खतरे का सामना कर रहा है। पेरिस में यूरोपीय संघ के नेताओं की एक सभा में दी गई मैक्रॉन की टिप्पणी यूक्रेन में चल रहे युद्ध और रूस के साथ बढ़ते तनाव पर आधारित थी। फ्रांसीसी नेता ने यूरोप की वर्तमान स्थिति की एक गंभीर तस्वीर पेश की। इसे रणनीतिक रूप से कमजोर, ऊर्जा के लिए रूस पर अत्यधिक निर्भर और सुरक्षा के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका पर अत्यधिक निर्भर बताया। अनुच्छेद दो, मैक्रॉन का भाषण यूरोप के लिए एक चेतावनी था, जिसमें उन्होंने अपने नेताओं से महाद्वीप की सुरक्षा बढ़ाने और बाहरी शक्तियों पर निर्भरता कम करने का आग्रह किया। उन्होंने एक मजबूत यूरोपीय संघ सैन्य बल, सदस्य देशों के बीच अधिक समन्वय और रक्षा प्रौद्योगिकियों में अधिक निवेश की वकालत की। मैक्रॉन के शब्दों ने महाद्वीप की भविष्य के संकटों का सामना करने की क्षमता के बारे में यूरोपीय नेताओं के बीच बढ़ती चिंताओं को प्रतिबिंबित किया और अधिक मजबूत और एकजुट यूरोप की आवश्यकता पर प्रकाश डाला। अनुच्छेद तीन, मैक्रॉन की चेतावनी यूरोप के लिए एक महत्वपूर्ण समय पर आई है। यूक्रेन में युद्ध और रूस के साथ बढ़ते तनाव ने महाद्वीप के भविष्य पर एक लंबी छाया डाली है। फ्रांसीसी नेता की टिप्पणियों ने यूरोपीय संघ के नेताओं के बीच एक अधिक मुखर और स्वतंत्र यूरोप की आवश्यकता के बारे में बहस छेड़ दी है, जो तेजी से बदलती दुनिया में अपने हितों और मूल्यों की रक्षा करने में सक्षम है।